हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे vedanta की और ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। शेयर होल्डर को इससे लाभ हो सकता है, कंपनी को लाभ हो सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। हेडलाइन को देख सकते हैं कि कारोबार को बेचने की तैयारी में कंपनी, रॉयटर्स ने दी सूत्रों के हवाले से खबर। अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर ले। हम हिंदी में ज़्यादातर जो है रिपोर्ट को शेयर करते हैं आसान भाषा में, ताकि सबको आसान भाषा में समझ में आए। देखिए तो आप हमारे दूसरे वीडियोस भी जरूर देखिए। ये कल का स्टॉक है, विप्रो हमने शेयर किया था शॉर्ट वीडियोस के अंदर। डेली हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं। आज इसके अंदर दो परसेंट की तेज़ी थी, काफ़ी दिनों से ये नीचे आ, आ रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कि इसके अंदर रिवर्सल आ सकता है। आज रिवर्सल आया भी। देखिए कुछ शेयर्स के अंदर तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या ना ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे वीडियोस को, लॉन्ग और शॉर्ट वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। आज भी रात को हम एक शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे, वो भी आप चाहे तो देख सकते हैं। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें दोस्तों, और शेयर भी जरूर करें अपने दोस्तों के साथ अगर आपको अच्छा लगे तो। चलिए देखते हैं खबर क्या है कि अनिल अग्रवाल की कंपनी vedanta के शेयर में आज तेज़ी देखने को मिल रही है। दरअसल कंपनी को लेकर एक नई खबर भी सामने आई है कि अबू धाबी की एक कंपनी ने vedanta रिसोर्स के जाम्बिया कॉपर एसेट्स को खरीदने का प्रस्ताव रखा है। न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स ने अपनी एक रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से ये जानकारी दी है कि ये कंपनी अफ्रीका में अपनी कॉपर माइनिंग कारोबार विस्तार की योजना पर काम करती थी। सो, सूत्रों के मुताबिक इस इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी की माइनिंग यूनिट ने कोंकोला कॉपर माइंस में 51% हिस्सा खरीदने के लिए एक अरब डॉलर का प्रस्ताव रखा है। अफ्रीकी मेटल्स पर आईआरएच का फोकस, इस टॉपिक को देख लेते हैं, इस पॉइंट को कि ये इंटरनेशनल रिसोर्स होल्डिंग कंपनी ने हाल ही में जाम्बिया की मोपानी कॉपर माइंस में 51% हिस्सा 1.1 अरब डॉलर में खरीदा था। पिछले महीने ही आईआरएच ने लुम्बाबे स्थित ईएमआर कैपिटल की कॉपर माइन के लिए भी बोली लगाने का प्रस्ताव रखा था। ये कंपनी अफ्रीकी देशों में मेटल सप्लाई पर अपनी पकड़ मजबूत करने में जुटी है। इससे उन्हें ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन का भी हिस्सा बनने का मौका मिल सकेगा। vedanta जाम्बिया कारोबार बेचने की तैयारी में, तो दूसरी ओर केसीएम में vedanta करीब 80% हिस्सा बिक्री की तैयारी में है। कंपनी ने इस ट्रांजैक्शन के लिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड की भी मदद ले रखी, ले रही है। वहीं जाम्बिया की सरकार केसीएम में 20% हिस्सा ZCCM IH के जरिए रखना चाहती है। केसीएम में हिस्सा बिक्री के लिए रुचि रखने वाले निवेशकों से स्टैंडर्ड चार्टर्ड ने प्रस्ताव भी मंगाया है। आईआरएच इकलौती ऐसी कंपनी है जो केसीएम में बड़ी हिस्सा, बड़े हिस्सा, बड़ी हिस्सा खरीदने की इच्छुक नज़र आ रही है।
फिर और नए 52 वीक हफ्ते के हाई के मतलब कि 52 वीक हाई के ऊपर पहुंचा शेयर। तो शुक्रवार को vedanta का शेयर दोपहर एक बजे तक अगर देखें तो एक चौथाई फीसदी बढ़त के साथ तीन सौ नवासी रुपये प्रति शेयर के भाव पर काम करते हुए नजर आया। पिछले कुछ समय से स्टॉक के शानदार तेज़ी देखने को मिल रही है। पिछले एक महीने में ये स्टॉक पैंतालीस फीसदी से ज़्यादा तेज़ी दिखा चुका है। वहीं बीते छः महीने में सत्तर फीसदी और इस साल अब तक के लिए ये तेज़ी इक्यावन परसेंट से ज़्यादा की है। इंट्राडे में ये स्टॉक जो है तीन सौ छियानवे रुपये के हाई को मतलब कि इसने टच किया। ये शेयरों का हाल यहाँ पर बताया गया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये मतलब कि चीज़ हो जाती है तो शेयर के लिए अच्छा रह सकता है, कंपनी कंपनी के लिए भी अच्छा रह सकता है। तो आप चाहे तो इसके ऊपर अपनी नज़र बना के रख सकते हैं। वैसे जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि vedanta अब तक की अगर बात करें तो ये डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा देती है। इसके ऊपर भी हम अगर आप चाहे तो चर्चा कर जो है इसके ऊपर भी हम वीडियो लाएंगे अगर आप चाहे तो। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.